Bollywood के दिग्गज एक्ट्रेस वहीदा रहमान का नाम आज दिन भर सुर्खियों में रहा, जिसका कारण एक्ट्रेस का दादा साहेब फाल्के life time achievement award के लिए चुना जाना है। इस खास उपलब्धि को हासिल करने को लेकर हर कोई सोशल मीडिया पर वहीदा रहमान को बधाइयां दे रहा है। इसी बीच देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी एक्ट्रेस को शुभकामनाएं दी हैं। इस बात की जानकारी मंगलवार को इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर अनुराग ठाकुर ने दी। सोशल मीडिया पर एक ट्वीट शेयर करते हुए ठाकुर ने लिखा, मुझे यह जानकारी देते हुए बहुत खुशी और गर्व महसूस हो रहा है कि वहीदा रहमान जी को भारतीय सिनेमा में उनके श्रेष्ठ योगदान के लिए इस साल प्रतिष्ठित दादा साहेब फाल्के life time achievement award से सम्मानित किया जा रहा है। वहीदा ने अपने करियर में गाइड, रेशमा और शेरा, प्यासा और रंग दे बसंती जैसी हिट फिल्मों में काम किया है।